दोस्तो क्या आप अपनी फून की इंटरनेट कनेक्शन पे लोक लगाना चाहते हैं? अगर आप एशा सेटिंग करना चाहते हैं कि आपकी फून की डाटा कनेक्शन को कोई आउन ही न कर पाए तो फिर आज किस व्डियो को आप अंतक ववाज किजिएगा दोस्तो यहां पे हम अपनी फून की हूम स्क्रीन पे हैं और यहां पे हम सीखेंगे कि अपनी फून की डाटा कनेक्शन पे कैसे लोक लगाते हैं तो अपनी फून की डाटा कनेक्शन पे लोक लगाने के लिए आप अपने फून में सेटिंग्स को ओपन किजिएगा और दोस्तो settings open हो जाने के बाद यहां पे आपको एक option मिलेगा SIM card and mobile network तो यहां पे आपको क्लिक करना होगा SIM card and mobile network पे यहां पे अब दोस्तो यहां पे अगर आपकी phone में दो SIM लगा होगा तो आपके phone में यहां पे दो SIM दिखलाईगा मेरे phone में फिलाल single SIM लगा हुआ है इसलिए यहां पे no SIM card लिख रहा है तो दोस्तो अगर आप जिस SIM card की data connection को बंद करना चाहते हैं उस पे lock लगाना चाहते हैं तो आप उस SIM को select किजगा फिलाल हम यहां पे SIM 2 को select कर रहा हूँ और दोस्तो अभी आप जैसा की देख रहे हैं कि यहां पे अभी मेरा internet connection on है यहां पे आप जैसा की देख रहे हैं कि यहां पे भी मेरा internet connection on है तो अगर आप इस पे lock लगाना चाहते हैं तो आपको फिर क्या करना होगा कि यहां पे आपको एक option मिलता है एक्सेस पॉइंट नेम यहां पर आपको क्लिक करना होगा एक्सेस पॉइंट नेम पर यहां पर आपको एक option मिल जाता है mobile office हो सकता है आपके फुन्मेयर टेल का सीम नहोंकर कोई और Course Company का सीम होगा तो यहां पर कुछ अलग लिखा हुसकता है तो उससे नई मतलब है आपको simply यहां पर क्लिक कर देना हो यहां पर क्लिक कीजिएगा और यहां पर लिए option कीजाता है more का यहां पर इसके बाद यहां पर आप तो दोस्तों यहां say अब आपकी internet connection बंद हो जाती है जैसा कि आप देख रहें कि यहाँ पे अब मेरे फुन में internet connection बंद हो गया है और यहाँ पे अभी यह data connection भी ओन है लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप देख रहें कि यह internet connection यहाँ से बंद हो गया है यहां पे आप आराम से देख सकते हैं कि अब यहां पे internet connection सूर नहीं कर रहा है दोस्तो अगर आप इसे वापी से फिर से लाना चाहते हैं तो आपको लाने के लिए फिर से जाना होगा settings में और settings में जाने के बाद यहां पे आप click किज़ेगा SIM card and mobile network दिन आप अपने SIM card को select किज़ेगा और उसके बाद यहां पे आप access point name पे click किज़ेगा तो यहां पे फिर आपको नीचे में एक option में जाएगा reset का आपको simply यहां पे reset पे click कर देना होगा तो यहां पे यह फिर से आपका internet connection यहां पे show करने लगेगा जैसा कि अब आप देख रहें कि अब यहां पे internet connection आ गया है अगर बोडियों चलेके तो लाइक कीजिए share किजिए अपने दुस्तों वाटसप की जबू गुरूप में और किसे हैं simple simple बोडियों में अपने चैनल पे लेके आते रहे हो तो तो आप मारी चैनल को जोरू subscribe करें मिलते हैं पने बोडियों तो अब तक क्लिपना ख्याल होख करते हैं नग् 69 बोडिय।